हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया होंगे और आप सभी का स्वागत है twinsbabymamma.com channel पर। और आज हम जा रहे थे मंदिर, क्योंकि बेटी है उसकी छुट्टियां हो चुकी हैं तो इसलिए वो बहुत ज़्यादा जिद कर रही थी। लेकिन twins baby हैं, अभी बहुत ज़्यादा छोटे हैं तो इसलिए जल्दी निकल नहीं पाते हैं। तो आज काफ़ी दिनों बाद मंदिर जाने का सौभाग्य प्राप्त हुआ और जो है मुझे भी प्रसाद वगैरह चढ़ाना था तो इसीलिए। और आज मौसम भी सुबह बहुत अच्छा था, लेकिन उसके बाद में काफ़ी ज़्यादा धूप आ गई थी क्योंकि निकलते निकलते बहुत ज़्यादा लेट हो जाते हैं, क्योंकि बच्चों में कितना भी जल्दी करो हो ही नहीं पाता है, कितनी भी कोशिश करो। और आज मुझे भी बहुत अच्छा फील हो रहा था। और ये जो मंदिर है वो हमारे घर से काफ़ी ज़्यादा दूर नहीं है, लगभग 8-10 किलोमीटर दूर है। तो ये लगभग हम लोग जो है पहुंच चुके हैं। तो और ये देखिए मैं आपको जो है मंदिर, इसके बाद में हम लोग अंदर जा रहे हैं, मैं आपको अंदर से भी दिखाऊंगी। और यहाँ पे प्रसाद ले चुके हैं। और अब देखिए हम लोग जो है अंदर जा रहे थे। और ये जो जा रही है ना, ये मेरी बेटी है, आप देख सकते हैं। और बहुत ही ज़्यादा खुश थी क्योंकि काफ़ी दिनों बाद जाने का मौका मिलता है और जल्दी जा ही नहीं पाते हैं। तो हमेशा बस यही कहती रहती है, मम्मा आप कहीं जाते ही नहीं हो। तो आज बहुत ही ज़्यादा खुश थी, काफ़ी दिनों बाद गई है मंदिर वगैरह घूमने। तो और मैंने सोचा क्यों ना इसका ब्लॉग बनाए, आप लोगों से शेयर करें, क्योंकि वीडियो में आप लोगों से बातें तो हो ही नहीं पाती हैं, तो ब्लॉग के ज़रिए आपसे थोड़ा बहुत बातें भी हो जाएंगी। तो ये देखिए मैं आपको जो है ये मंदिर जो है काफ़ी पुराना मंदिर है और ये bajrang bali का मंदिर है और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे अच्छा लगता है, इतना ज़्यादा अच्छा फील होता है। और ये मैं आपको जो है चारों तरफ से दिखा दे रही हूँ, बहुत बड़ा मंदिर है, बहुत ही अच्छा लगता है जब भी जाते हैं। और यहाँ पे स्पेशली मंगलवार और शनिवार को बहुत ज़्यादा भीड़ होती है क्योंकि bajrang bali का मंदिर है इसीलिए। तो आज यहाँ पे किसी का मुहूर्त वगैरह था इसीलिए काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। और ये देखिए ये यहाँ पे ना हम लोग जब तक गए थे तब तक मंदिर बंद हो चुके थे क्योंकि हम लोग बहुत ज़्यादा लेट हो गए थे। तो 12 बजे तक आधा मंदिर बंद हो जाता है और आधा जो है थोड़ा बहुत खुला था। और उसके बाद में धीरे-धीरे सारे दरवाजे बंद हो गए थे और, और भीड़ बहुत ज़्यादा थी तो इसीलिए हम लोग यहाँ पे बैठे थे। और यहाँ पे ये जो है ये मेरा छोटा वाला बेटा है श्रेयांश, जो गुलाबी कलर का सूट पहने है। और ये जो है ये मेरा बड़ा वाला बेटा है दिव्यांश, और ये दोनों twins हैं। और ये हमारे हस्बैंड हैं। और ये लगभग दोनों यहाँ पे मस्ती कर रहे थे। तो ये बड़ा वाला बेटा तो प्रॉपर अभी चल लेता है, लेकिन अभी छोटा वाला बेटा आप देख सकते हैं अभी चलना सीख रहा है, तो अभी इसको ना पकड़ के ही चलाना पड़ता है। और यहाँ पे मैं बच्चों को जो है माथा वगैरह टिकवा रही थी मंदिर में। और यहीं पे और छोटा वाला ना बहुत मक्कारी दे रहा था, माथा नहीं टेक रहा था, तो इसीलिए मैंने ना उसको पैर छुलवा दिए थे। कभी-कभी बहुत मक्कारी देता है।
वो ऐसे कर रहा था तो मुझे ना बहुत ही ज़्यादा हंसी आ रही थी। बच्चे हैं, बच्चों का पता नहीं कब कौन सा मूड बन जाए, कुछ कह नहीं सकते हैं। और ये देखिए बड़ा वाला बेटा आराम से जो है जय कर लेता है, लेकिन छोटा वाला नहीं करता है अभी। और ये जो आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे ये bajrang bali की बहुत ही बड़ी मूर्ति है, तो ये देख सकते हैं आप। और यहाँ पे मैं जो है प्रसाद वगैरह चढ़ा रही थी और बच्चों से भी चढ़वाना था तो बच्चों का भी मैंने उसमें हाथ लगवा दिया था। और इसके बाद जो है मैंने भी पूजा वगैरह यहाँ पे कर ली थी। और ये हमारी बेटी भी प्रसाद चढ़ाने में लगी पड़ी हैं। और अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मैं कोई भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके मोबाइल पे आए। पे जो आप देख रहे हैं ना, ये दूर यहाँ पे शनिदेव का मंदिर है और इधर साइड भी बहुत ही शांति रहती है, तो आप लोकेशन देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा फील होता है। तो हम लोग इधर साइड भी थोड़ी बहुत देर ज़रूर बैठते हैं। तो ये देखिए, और यहाँ पे पीपल के पेड़ के नीचे रखी हुई है शनिदेव की मूर्ति, तो यहाँ पे हमारी बिट्टू रानी प्रसाद चढ़ा रही हैं। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं। पे मैं आपको चारों तरफ की लोकेशन भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, बहुत अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं। और मैं चाहती हूँ तो मुझे एक अजीब सा ही सुकून मिलता है, बहुत ही बढ़िया फील होता है, क्योंकि मंदिर वगैरह ना जाते रहना चाहिए, हमेशा बस घर में ही पड़े रहो बहुत ज़्यादा ऊब जाते हैं। और इसके बाद ना हम लोग वापस आ रहे थे, तो मैं आपको यहाँ इधर वापस आते हुए लोकेशन दिखा देती हूँ। तो आप देख के ही महसूस कर सकते हैं कि यहाँ पे कितना अच्छा लगता होगा, चारों तरफ पेड़ पौधे, शांति। और ये देखिए हमारी बिट्टो रानी और जो है दोनों बच्चे पापड़ी खाने में लगे पड़े हैं। और आप देख सकते हैं इसका रिएक्शन, इसको मिर्ची लग रही थी लेकिन फिर भी बस खाना है। तो क्योंकि इन लोगों को मैंने ना सारी चीज़ें खाने की आदत डाल दी, तीखा, चटपटा, मीठा, तो वो हर तरीके से खा लेते हैं। और ये देखिए मैं यहाँ पे लेके बैठी हूँ और आप भी आ जाए।